हेलो गाइज, कैसे हैं आप लोग? मैं rikky और हमारे YouTube channel Nirmala nirwan classes में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो जानते हैं, इसके पहले वीडियो हम लोग लोधी वंश देख चुके थे और लोधी वंश एंड हो गया था, खिलजी वंश एंड हो गया था। तो लोधी लोधी वंश के बाद जो है ये वीडियो जो आज बन रही है ये है सल्तनतकालीन शासन व्यवस्था। तो हम लोग सल्तनतकालीन सल्तनत काल पढ़ रहे थे, सल्तनत काल में खिलजी वंश, लोधी वंश ये सबको देखा, और आज जो होगा ये सल्तनतकालीन शासन व्यवस्था है। क्या है? सल्तनतकालीन शासन व्यवस्था। सल्तनत काल में शासन व्यवस्था किस प्रकार थी तो उसी के बारे में वर्णन है, और उस उस समय जो जिस शासन व्यवस्था को जिस शब्द से बुलाया जाता था उसको हम लोग देखेंगे और उसको आज समझेंगे कि आज के समय में हिंदी में उसको क्या बोलते हैं। तो आइए पहला स्टार्ट करते हैं। तो सल्तनतकालीन शासन व्यवस्था पहला पॉइंट है केंद्रीय प्रशासन का मुखिया। केंद्रीय प्रशासन का मुखिया कौन होता था? Sultan होता था। उस समय जो केंद्रीय प्रशासन थी तो उसका मुखिया कौन होता था? Sultan. तो आप जानते हैं सर्वो सर्वा all is well all in well कौन है ये? ऑल इन ऑल ये हो गया Sultan हो गया, जो सब कुछ है सर्वो सर्वा है, Sultan होगा। और तो इसको क्या बोलते हैं? केंद्रीय प्रशासन का मुखिया। और एक बात जान लीजिए, ये जो पॉइंट है ये एग्जाम में बहुत पूछे जाते हैं। पूछा जाएगा जैसे मान लीजिए कि ये जैसे मान लीजिए Wazir क्या होता था, या मुशरिफ ए मुमाक मुशरिफ ए मुमालिक मुशरिफ ए मुमालिक सल्तनत काल में क्या होता था, तो ये ये है ना महालेखाकार होता था। तो इस तरह का जो है आपको एग्जाम में दिया जाता है, ऑप्शन दे देगा, बताएगा, वो पूछेगा कि कौन सा होगा, तो उसके एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे देखते हैं, बलबन एवं Alauddin, बलबन बलबन एवं Alauddin के समय है ना अमीर प्रभावहीन हो गए। बलबन और Alauddin के समय क्या हो गया था, जो अमीर लोग होता था वो क्या हो गए थे, प्रभावहीन हो गए थे। समाज में जो अच्छे वर्ग थे उसको अमीर वर्ग कहा जाता था। तो वही कह रहा है कि बलबन एवं Alauddin के समय अमीर क्या हो गया था, प्रभावहीन। तो पूछा जाएगा कि अमीर प्रभावहीन किसके समय में हुआ, तो बलबन और Alauddin के समय में। आगे देखते हैं, नहीं तो इसके पहले अमीर लोग बहुत दिमाग लगा, लगाया करते थे, बहुत कुछ अपने मन से कर दिया करते थे। आगे देखते हैं, अमीरों का महत्व, अमीरों का महत्व चरमोत्कर्ष पर था लोधी वंश के काल में। किसमें था? लोधी वंश के शासनकाल में। जब लोधी वंश का शासनकाल आया तो उस समय जो वहां के अमीर थे वो चरमोत्कर्ष पर थे, मतलब उनका सब कुछ चलता था। वही कह रहा है अमीरों का महत्व चरमोत्कर्ष पर सल्तनत काल में किस वंश में था? लोधी वंश में। ये आपसे पूछा जाएगा कि सल्तनत काल में किस वंश के शासनकाल में अमीरों का महत्व चरमोत्कर्ष पर था, तो लोधी वंश के शासनकाल में। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आगे देखते हैं, सल्तनत काल में मंत्री परिषद को, सल्तनत काल में मंत्री परिषद को Majlis-e-Khalwat कहा जाता था। क्या बोलता था? Majlis-e-Khalwat कहा गया। क्या कह रहे हैं? सल्तनत काल में मंत्री परिषद को, सल्तनत काल में मंत्री परिषद को क्या बोलते थे? Majlis-e-Khalwat, है ना, Majlis-e-Khalwat। तो सल्तनत काल में मंत्री परिषद को Majlis-e-Khalwat कहा गया। यह भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान में रखिए इन चीजों को तुरंत।
आगे देखिए, मजलिस ए खास, मजलिस ए खास में, है ना, मजलिस ए खास एक जगह था। मजलिस ए खास में मजलिस ए खलवत की बैठक होती थी। मतलब मजलिस ए खास एक जगह होता था जिसमें मजलिस ए खलवत की बैठक होती थी। और मजलिस ए खलवत क्या था? तो मंत्री परिषद, जो मिनिस्ट्री था, है ना, मंत्री परिषद को मजलिस ए खलवत कहते थे सल्तनत काल में। और मजलिस ए खलवत की जो स्पेशल बैठक होती थी जिस स्थान पर, उसको मजलिस ए खास, मजलिस ए खास कहा जाता था। तो दोनों ही इंपॉर्टेंट है, मजलिस ए खलवत और मजलिस ए खास। मजलिस ए खास में मजलिस ए खलवत की बैठक होती थी। आगे देखते हैं, बार ए खास, है ना, बार ए खास, इसमें सुल्तान सभी दरबारियों, खानों, अमीरों, मालिकों और अन्य रईसों को बुलाता था। ये जो है बार ए खास, इसमें क्या होता था? तो बार ए खास में सुल्तान क्या करते थे, अपने सभी सभासदों को, है ना, दरबारियों को, खानों को, अमीरों को, मालिकों को और अन्य रईसों को बुलाता था। तो उस जगह का नाम क्या था? बार ए खास, या उस महफिल को क्या बोलते थे? बार ए खास। ये भी इंपॉर्टेंट है। आगे देखते हैं, बार ए आजम, क्या नाम है? बार ए आजम। देखिए इसमें क्या होता था, बार ए आजम सुल्तान राजकीय कार्यों का अधिकांश भाग पूरा करता था। तो बार ए आजम में जो है सुल्तान जो होते थे वो राजकीय कार्यों का अधिकांश भाग पूरा किया करते थे। किसमें? बार ए आजम में सुल्तान अपने अधिकांश कार्यों का अधिकांश भाग पूरा करते थे। तो यहाँ तक था शासन व्यवस्था में जो था। और अब जो है मंत्री एवं उससे संबंधित विभाग, यहाँ से मंत्री भी है और मंत्री से रिलेटेड विभाग जो जो था उसका वर्णन है। तो सबसे पहला है वजीर। वजीर मतलब प्रधानमंत्री। जो सबसे बड़ा मंत्री हुआ, मंत्रियों में सबसे श्रेष्ठ कौन होता था? प्रधानमंत्री। इसको क्या बोलते थे? वजीर। आज भी आप उर्दू में जब फारसी में समाचार सुनेंगे तो बोलता है वजीर आलम। तो ये हो गया प्रधानमंत्री। तो वजीर मतलब प्रधानमंत्री। ये क्या होता था? ये राजस्व विभाग का प्रमुख होता था। किसका? राजस्व विभाग के प्रमुख को वजीर बोलते थे, है ना। राजस्व विभाग के प्रमुख को प्रधानमंत्री या वजीर बोलते थे। तो उसमें प्रधानमंत्री तो नहीं चलता था, उसमें वजीर चलता था, ठीक है, वजीर। आगे देखते हैं, मुशरिफ, मुशरिफ ए मुमालिक। मुशरिफ ए मुमालिक क्या है? मुशरिफ ए मुमालिक महालेखाकार। मुशरिफ ए मुमालिक क्या होता था? जो आज महालेखाकार है उसी को उस समय क्या बोलते थे? मुशरिफ ए मुमालिक। महालेखाकार क्या होता था? प्रांतों एवं अन्य विभागों से प्राप्त आय, प्रांत से और अन्य विभाग से जो आय प्राप्त होगा एवं जो व्यय होगा उसका लेखा जोखा करना। प्रांत से कितना आय प्राप्त हुआ और प्रांत का कोई कार्य करवा रहा उसमें कितना व्यय हुआ, इस सब का जो लेखा जोखा रखता था वो महालेखाकार होता था। और आज भी महालेखाकार होता है देश में। तो इसमें इसको क्या बोलते थे? मुशरिफ ए मुमालिक। मुशरिफ ए मुमालिक क्या था? महालेखाकार। मुशरिफ ए मुमालिक महालेखाकार होता था जो प्रांतों का और अन्य विभागों से प्राप्त आय का एवं अन्य विभागों में व्यय का लेखा जोखा रखता था। तो कौन था? महालेखाकार।
आगे देखते हैं, ये दोनों इंपॉर्टेंट है, वजीर महालेखाकार। तीसरा देखिए मजमू आदर, है ना, मजमू आदर, ये क्या होता था? उधार दिए गए धन, जो धन उधार दिया गया उसका हिसाब रखता था। उधार दिए गए धन का हिसाब कौन रखता था? मजमू आदर। उधार दिए गए धन का हिसाब सल्तनत काल में कौन रखता था? मजमू आदर। तो मजमू आदर जो होते थे वो उधार दिए गए धन, जो धन किसी को उधार दिया गया उसका हिसाब किताब कौन रखता था? तो वो रखता था मजमू आदर। हम लोग क्या पढ़ रहे हैं? मंत्री एवं उससे संबंधित विभाग, किसमें? सल्तनत काल में। आगे देखते हैं, खजीन। खजीन क्या होता था? कोषाध्यक्ष। खजीन किसको बोलते थे? तो कोषाध्यक्ष को खजीन बोलते थे। खजीन किसको बोलते थे? कोषाध्यक्ष को खजीन बोलते थे। यह भी इंपॉर्टेंट है खजीन। अब देखिए आरिज ए मुमालिक, है ना, आरिज ए मुमालिक, आरिज ए मुमालिक क्या था? दीवान ए अर्ज अथवा सैन्य विभाग का प्रमुख अधिकारी। सैन्य विभाग के प्रमुख अधिकारी को आरिज ए मुमालिक क्या बोलते थे? आरिज ए मुमालिक। सैन्य विभाग के प्रमुख अधिकारी को, है ना, दीवान अर्ज अथवा सैन्य विभाग का प्रमुख अधिकारी। तो आरिज ए मुमालिक ये क्या होता था? दीवान अर्ज होता था, या इसी को आप सैन्य विभाग का प्रमुख अधिकारी कह सकते हैं, है ना। तो आरिज ए मुमालिक दीवान ए अर्ज अथवा सैन्य विभाग का प्रमुख अधिकारी था। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे देखिए, सद्र उस सुदूर, है ना, सद्र उस सुदूर ये क्या था? ये धर्म विभाग एवं दान विभाग, धर्म विभाग एवं दान विभाग का प्रमुख था। धर्म विभाग एवं दान विभाग के प्रमुख को सल्तनत काल में क्या बोलते थे? सद्र उस सुदूर। क्या बोलते थे? सद्र उस सुदूर। धर्म विभाग एवं दान विभाग के प्रमुख को सल्तनत काल में क्या बोलते थे? तो सद्र उस सुदूर। सद्र उस सुदूर मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि सद्र उस सुदूर सल्तनत काल में कौन होता था? सद्र उस सुदूर जो मंत्रण काल में, जो सल्तनत काल में होता था, ये धर्म और दान विभाग का प्रमुख होता था। धर्म और दान विभाग के प्रमुख को सद्र उस सुदूर बोलते थे। आगे देखते हैं काजी उल कजात, है ना, काजी उल कजात ये क्या होता था? सुल्तान के बाद न्याय का सर्वोच्च अधिकारी होता था। सुल्तान जो न्याय कर दिया उसके बाद अगर किसी का न्याय मान्य होगा तो वह किसका होगा? काजी उल कजात का। अर्थात किसी कार्य से अगर सुल्तान नहीं है तो बाकी झगड़ों का निपटारा ये भी कर सकता था। कौन? काजी उल कजात। तो सुल्तान के बाद न्याय का सर्वोच्च अधिकारी, सुल्तान के बाद न्याय का सर्वोच्च अधिकारी कौन होता था? काजी उल कजात। आगे देखते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सब। बरीद ए मुमालिक, है ना, बरीद ए मुमालिक यह गुप्तचर विभाग का प्रमुख अधिकारी था, है ना, गुप्तचर विभाग का प्रमुख अधिकारी किसका था? गुप्तचर विभाग का प्रमुख अधिकारी। तो ये देखिए बरीद ए मुमालिक, बरीद ए मुमालिक जो है ये गुप्तचर विभाग का सबसे प्रमुख अधिकारी होता था। उस समय में भी गुप्तचर होते थे, उस समय भी एजेंट होता था अपना अपना सबका। तो वही कह रहा है गुप्तचर विभाग का जो सबसे प्रमुख अधिकारी था उसको क्या बोलते थे? बरीद ए मुमालिक, बरीद ए मुमालिक।
आगे है वकील ए दर, है ना, वकील ए दर। वकील ए दर यह सुल्तान की व्यक्तिगत सेवाओं की देखभाल करता था। ये क्या करता था? सुल्तान की व्यक्तिगत सेवा, उसको पर्सनली जो चीज़ चाहिए, जो जो सेवाएं चाहिए, उसके लिए कौन था? वकील ए दर था। वकील ए दर सुल्तान की व्यक्तिगत सेवाओं की देखभाल करता था। इन सारे पॉइंट में हम नहीं कह सकते हैं कि कौन सा इंपॉर्टेंट है और कौन सा नहीं है, क्योंकि सारा ही एग्जाम में पूछा गया है। तो कहीं भी कोई भी वर्ड उठा करके दे देगा और कहेगा कि ये सल्तनत काल में किस पद को ऐसा, इस प, इस पद का क्या कार्य था या इसके मंत्री का इस पद का क्या यूज था। तो आपको वहां पर जब तक याद नहीं रहेगा इसमें कि किस, जैसे मान लीजिए कहेगा बरीदे बरीदे मुमालिक क्या होता था सल्तनत काल में, बरीदे मुमालिक क्या होता था, तो ये गुप्तचर विभाग का प्रमुख होता था। सल्तनत काल में वकील दर क्या होता था, तो सल्तनत काल में वकील दर जो है सुल्तान की व्यक्तिगत सेवाओं का ध्यान रखने वाला होता था। या फिर कहेगा सदर उस सुदूर से आप क्या समझते हैं, सदर उस सुदूर क्या था सल्तनत काल में, तो ये क्या था, धर्म एवं दान विभाग का प्रमुख होता था। या फिर कहेगा खजीन क्या था, कोषाध्यक्ष था। या मज है ना, मजमू आदर क्या था, उधार दिए गए धन का हिसाब रखता था। तो इस तरह करके आपसे जो है पूछा जा सकता है। तो ये नौ वकील दर सुल्तान की व्यक्तिगत सेवाओं का देखभाल करता था। आइए दस यहाँ है, दस में देखते हैं क्या है। दीवान ए खैरात, दीवान ए खैरात क्या होता था, दान विभाग, है ना, दीवान ए खैरात, खैरात मीन्स दान भी होता है, तो दीवान ए खैरात ये दान विभाग को बोलते थे, दीवान ए खैरात। ग्यारह है दीवान ए बंदगान, क्या है, दीवान ए बंदगान, तो ये दास विभाग था। दीवान ए बंदगान क्या था, दास विभाग को दीवान ए बंदगान कहा जाता था। दास विभाग को क्या बोलते थे, दीवान ए बंदगान। और आगे ट्वेल्थ है दीवान ए इस्तिहाक, दीवान ए इस्तिहाक ये पेंशन विभाग था, है ना। दीवान ए इस्तिहाक क्या था, पेंशन विभाग था। दीवान ए इस्तिहाक, तो दीवान ए इस्तिहाक पेंशन विभाग को कहा जाता था। तो गाइज ये पूरा ही पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर हमको समय का ये नहीं होता तो हम पाँच छः बार इसको करवा देते ताकि सबको याद हो जाए। तो ठीक है, दीवान खैरात से दान विभाग, दीवान बंदगान से दास विभाग और दीवान इस्तिहाक से पेंशन विभाग, दीवान इस्तिहाक से पेंशन विभाग। तो ये हम लोग सल्तनत कालीन में मध्य जो है ना सल्तनतकालीन शासन व्यवस्था पढ़ रहे थे, इसमें मंत्री एवं उससे संबंधित विभाग पढ़ रहे थे। और इसके बाद जो अगली वीडियो आएगी तो इसमें विभाग रहेगा और बनाने वाला सुल्तान रहेगा कि किस सुल्तान ने कौन सा विभाग बनाया है ना सल्तनत काल में, किस विभाग को किस सुल्तान ने बनाया। तो अगली वीडियो जो हमारी आएगी उसमें यही रहेगा, एक तरफ विभाग रहेगा और एक तरफ बनाने वाला सुल्तान रहेगा, और उसमें वो छोटा सा चार पांच पॉइंट है, उसके बाद और भी बहुत सारा पॉइंट है जो हम लोग अगली वीडियो में देखेंगे। धन्यवाद।